bearing की clearance के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं कि bearing की clearance कितनी होनी चाहिए, कितना परसेंट टाइट करेंगे, कितना फ्री छोड़ेंगे clearance को कैसे पता कर सकते हैं, छोटे bearing में कितनी होती है, बड़े bearing में कितनी होती है, सब बताएंगे इस वीडियो में, तो उसके लिए बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो छोटा सा bearing का फिगर समझते हैं। हो सकता है कि bearing का फिगर ये अच्छा ना बना हो, लेकिन समझाने की कोशिश करूंगा। यहां देखिएगा, ये bearing का मेरा आउटर रिंग होता है, इसको लिख दूंगा आउटर रिंग, ठीक है। और इनर रिंग इसमें होता है ये अंदर वाला, ये जो होगा मेरा इनर रिंग होगा, इनर रिंग हो गया। और इसको कह देते हैं ये रोलर्स हैं, ठीक है, यानी कि रोलर्स। अब यहां देखते हैं जब भी bearing का clearance निकालना हो तो कहां से चेक करेंगे, और फिलर गेज की सहायता से करेंगे। मैं बता दूं कि, कि ये जरूरी नहीं है कि bearing का clearance कितना होना चाहिए, क्योंकि हर bearing का clearance अलग-अलग होता है। आप गूगल पे सर्च करना कोई भी bearing number, उसमें हर bearing का clearance आपको अलग-अलग मिलेगा। तो हर bearing का कहां तक याद करेंगे, और फिर इसका कोई ज़रूरी भी नहीं है कि मुझे हर bearing का याद हो, सिर्फ पता होना चाहिए कि bearing का clearance चेक कैसे करते हैं और कितना टाइट करना है और कितना फ्री छोड़ना है, वो चीज़ देखिएगा। तो bearing का clearance पहले मैं बता दूं कि चेक कहां से करते हैं। या तो आप यहां से करिए, जो bearing का आउटर रिंग है और bearing के रोलर्स हैं उनके बीच में ऊपर की साइड से, वहां से आप फिलर गेज से चेक कीजिए कि clearance कितना आ रहा है फ्री में, यानी कि जहां पर फ्री bearing फ्री हो, टाइट ना किया हो, bearing शाफ्ट में माउंट ना किया हो, तब चेक करना है। तो bearing का clearance यहां से चेक करना है, ठीक है, यहां से चेक करेंगे और जितना भी आ रहा है, सपोज मेरा 400 माइक्रोन आ रहा है, मैं एग्जांपल लेता हूं, जैसे मैंने कोई bearing ले लिया तेईस दो सौ साठ के का bearing ले लिया, ये कोई bearing number है। अब इसका जब bearing फ्री हो, मैं यहां पे लिखूंगा जब मेरा bearing क्या होगा, फ्री होगा, यानी कि टाइट नहीं होगा, तो clearance अगर मेरी आ रही है 400 माइक्रोन, 400 माइक्रोन कैसे पता चलेगी, जो फिलर गेज होगा उसको आप यहां लगाइएगा तो यहां से पता चल जाएगा कितने माइक्रोन आ रही है। माइक्रोन में लेंगे क्योंकि 300 भी आ सकती है, 350 भी आ सकती है, 450 भी आ सकती है, वो आप प्रैक्टिकली चेक करेंगे कितने माइक्रोन आ रही है। उसके बाद bearing को टाइट कर देंगे। और एक चीज और याद रखेंगे, bearing का जो clearance चेक करेंगे आप यहां से भी कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा अगर यहां से लिया है तो टाइट करने के बाद भी यहां से लीजिएगा, और अगर bearing को यहां से लिया है clearance तो टाइट के बाद भी यहीं से देखना है। ऐसा नहीं कि फ्री में तो यहां से देखा जब bearing को टाइट नहीं किया, और जब bearing को टाइट कर लेंगे तो हम यहां से देखेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। तो जहां से लेंगे एक ही चीज लेके चलनी है, ठीक है। अगर हम दोनों रीडिंग लेते हैं, यानी कि यहाँ से भी चेक करेंगे और यहाँ से भी, तो इसकी अलग लिखेंगे कितना आ रहा है और इस ऊपर वाले की अलग लिख लेंगे कि कितना माइक्रोन clearance आ रहा है जब bearing फ्री है, यानी कि Tight नहीं हुआ है। उसके बाद bearing को माउंट करेंगे शाफ्ट पर और जब Tight करते जाएंगे लोक नट चक नट की सहायता से तो bearing का clearance कम होता जाएगा। और कितना कम करना है, यानी कि ये जो 400 माइक्रोन आया है इसमें से 38% यानी कि 400 माइनस थर्टी एट परसेंट घटा दो, जितना भी आएगा उतना करके छोड़ देना है। अगर मैं इसमें से 38% घटाता हूं तो ये कितना आ जाएगा मेरा 248, यानी कि 248 आ रहा है तो 250 कह सकते हैं इसको, यानी कि 250 माइक्रोन जब भी आ जाएगा यहां पर उसको छोड़ देंगे, बस उतना ही Tight करना है, यानी कि 150 माइक्रोन तक इसमें से घटा देना है, 250 करके छोड़ देना है। अगर ये 240 रह जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर ये 255 माइक्रोन रह जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, 5-10 माइक्रोन का चल जाता है, इतना छोड़ना है। अगर यहां से ले रहे हैं तो इसके हिसाब से देखना है। तो bearing का clearance ऐसे चेक करेंगे और ऐसे Tight करेंगे और इतना फ्री छोड़ देंगे, ठीक है। तेईस दो सौ साठ का नंबर है, अगर ये मेरा तेईस दो सौ पचास हो गया तो उसका माइक्रोन में जो clearance होगा वो अलग आएगा। इसका कितना आ रहा था 400, इसका 50 वाले का जरूरी नहीं कि 400 आएगा। मैं यहाँ पे लिखूंगा तेईस दो सौ पचास के का अगर bearing है तो हो सकता है इसका clearance कुछ और आए, लेकिन इतना याद रखना है कि अगर ये bearing घटता जा रहा है यानी कि 60 से 50 हो गया तो clearance Tight 38 किया था, इसको 39 भी कर सकते हैं, 40% भी कर सकते हैं। यानी कि 38 अगर मेरा 60 का bearing कर रहे हैं तो 50 का मैं 39 कर सकता हूं, यानी कि जितना छोटा bearing होगा उसको ज़्यादा Tight कर सकते हैं, लेकिन कहां तक, 45 से ज़्यादा नहीं करना, 45% से यहां पर ज़्यादा नहीं करना, ये बात याद रखेंगे। और 35 से कम भी नहीं करना किसी bearing को। तो bearing के clearance की कुछ बातें मैंने बताई, अगर वीडियो थोड़ी भी समझ आ रही हो, थोड़ी भी अच्छी लग रही हो या कोई फिर डाउट हो, क्वेश्चन हो तो कमेंट में जरूर पूछेगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट Technical वीडियो फिर मिलते हैं। तब तक के लिए।